अमेरिका में वैज्ञानिकों ने सुपर कंप्यूटर की मदद से कोरोना वायरस को फैलने से रोकने वाले एक केमिकल की खोज कर ली है। इससे उम्मीद जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में दुनिया में मौत का दूसरा नाम बन चुके कोरोना वायरस से लड़ने में बड़ी सफलता मिल सकती है और इसका वैक्सीन तैयार किया जा सकता है। अमेरिका में दुनिया के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर आईबीएम के जरिए सतहत्तर ऐसे ड्रग केमिकल की खोज की गई है जो लोगों को कोरोना वायरस से पीड़ित होने से रोकने में सक्षम है। शोधकर्ताओं ने 8000 तत्वों के यौगिकों के परीक्षण का विश्लेषण किया जो कोविड 19 यानी कि कोरोना वायरस के जीव को बांधने में मदद करेंगे। इससे मानव शरीर की कोशिकाओं में इस वायरस के प्रसार को रोका जा सकेगा। बता दें कि दुनिया भर में इस वायरस की वजह से अब तक 9000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं भारत में अब तक इससे 200 से ज्यादा मरीजों के संक्रमित होने की पुष्टि हुई है, जिसमें 32 विदेशी भी शामिल हैं। कोरोना वायरस की वजह से भारत में अब तक चार लोगों की जान गई है। बता दें कि दुनिया भर में कोरोना वायरस से मरने वालों की संख्या गुरुवार तक 9000 के पार पहुंच गई है। एपी ने अलग अलग देशों के आधिकारिक सूत्रों से एकत्र किए गए आंकड़ों के आधार पर यह संख्या जारी की है। जापान में गुरुवार तक कोरोना वायरस के संक्रमण के मामले महज 924 थे और इससे मरने वालों की संख्या उनतीस। दूसरी तरफ जापान के पड़ोसी चीन में अब तक कोरोना से संक्रमण के इक्यासी हजार मामले सामने आ चुके हैं। बृहस्पतिवार तक कोरोना वायरस से कुल 9020 लोगों की मौत हुई है। इनमें से यूरोप में मरने वाले लोगों की संख्या 4134 जबकि एशिया में 3416 है। पिछले 24 घंटे में इस वायरस से 712 लोगों की मौत हुई। संक्रमित लोगों की संख्या नब्बे हजार दो सौ तिरानवे है। यूरोप में कोविड उन्नीस तेजी से फैल रहा है। एपी की खबर के अनुसार ईरान में कोरोना वायरस संक्रमण से और एक सौ उनचास लोगों के मरने की पुष्टि हुई है। ईरान के स्वास्थ्य उपमंत्री अली रेजा रियासी ने बताया कि इसके साथ ही देश में इस संक्रमण से मरने वालों की संख्या बढ़कर एक हजार दो सौ चौरासी हो गई है। देश में अभी तक कुल 18,407 लोग इस वायरस से संक्रमित हैं। पाकिस्तान में भी कोरोना के संक्रमितों की संख्या में तेजी से इजाफा हुआ है। पाकिस्तान ने गुरुवार को भारत के साथ लगी अंतर्राष्ट्रीय वाघा सीमा को दो सप्ताह के लिए बंद करने की घोषणा की है। देश में अभी तक कोरोना वायरस संक्रमण के 341 मामलों की पुष्टि हुई है।